चलो हम स्टार्ट करते हैं अभी अपने लेक्चर को। पिछला जो लेक्चर हुआ था हमने उसमें फंक्शंस कवर किया था, फिर पॉइंटर्स कवर किया था। आपको याद है पॉइंटर्स को टर्बो सी सॉफ्टवेयर में भी यूज़ करके दिखाया था। और अब और आगे चलते हैं। सबसे पहले तो ये चीज़ आपको समझनी है कि आज हम लोगों को जो टॉपिक देखना है उसमें ये समझना है कि हम कैसे क्रिएट करेंगे हेडर फाइल्स को। हम हमेशा हेडर फाइल को यूज़ करना जानते हैं, लेकिन हम क्रिएट करना नहीं जानते। क्या हम किसी फाइल को क्रिएट करके किसी लाइब्रेरी में रख सकते हैं? पहला सवाल। एक ये चीज़ भी पॉसिबल है। दूसरा सवाल ये कि और क्या-क्या कर सकते हो, फाइल अगर क्रिएट भी हो रही तो उसको यूज़ कैसे किया जाएगा। ऐसी दो चीज़ें हैं, दोनों को समझना है, तो हम वो भी करने वाले हैं। उसके बाद if else क्या होता है वो भी समझेंगे। दूसरी चीज़ प्लेसमेंट की जो हमारी बैच शुरू हुई है एट, वो और जो मैं चालू करने वाला हूँ उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है, ये चीज़ याद रखना आप लोग। एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट का फ़र्क होगा वो। हाँ, पढ़ाना तो सारे सब्जेक्ट है मुझे दोनों जगह पे, यहाँ पे भी वहाँ पे भी, लेकिन फ़र्क होगा बहुत। बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स होते हैं इंटरव्यूज़ के, बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं वो यहाँ पे कवर हो जाते हैं। हर तरह के इंटरव्यूज़ के प्रोग्राम्स कवर हो जाते हैं। पहला फ़र्क ये होता है। वहाँ पे सिर्फ सिलेबस फटाफट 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 होगा, समझ में सब आएगा वहाँ पे भी, लेकिन सिलेबस पूरा होगा। ऐसा समझ लो दस हज़ार का कोर्स है वो जो मैं चार हज़ार में दे रहा हूँ, ये फ़र्क है। हाँ, प्रैक्टिस भी करोगे बैठ के, ऑफलाइन है तो पंद्रह हज़ार उसकी फ़ीस रखी है मैंने, बराबर रखी है, और जो ऑनलाइन वाले हैं उनको चार हज़ार में मिलेगा, लेकिन सारे सब्जेक्ट हैं। और तुम्हारा जो होगा, जो चल रहा है ऑलरेडी, उसमें भी मुझे उतना समय देना है। यहाँ बैठोगे, आपके इंटरव्यूज़ भी लिए जाते हैं, वहाँ कुछ भी नहीं होगा पहली बात तो। यहाँ पे इंटरव्यूज़ आपके लिए जाते हैं, आपसे सवाल पूछे जाते हैं, आपको नई चीज़ें सीखने को मिलती है। उसके बाद बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं अलग-अलग सिलेबस में, पाइथन में फिर क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट वाली भी सारी कंसेप्ट, मतलब ऐसा बहुत कुछ होता है। तो ये फ़र्क है, लेकिन फिर भी बेस्ट दे रहा हूँ कि दस बारह हज़ार में जो चीज़ बच्चों को मिलेगी वो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि चार हज़ार में दे दूँ, बस यही फ़र्क है। तो ये ध्यान में रखो आप लोग। और दूसरी चीज़ ये, आ जाओ बैठो तुम लोग भी। आज संडे है, इसके लिए भीड़ कम है। ध्यान रखो कि कुछ लोग कल वैसे उस दिन रिटर्न चले गए थे जिनको एडमिशन लेना था, वो लोग भी चले गए थे। तो जिसका कंफर्म होगा सर से आज ही सब मिल के फाइनल कर लेना। अभी मुझे बोल रहे थे वो कि बाद में क्या होता है, कल के दिन अभी और बच्चे आएंगे तो जगह होती नहीं बैठने को।
फिर वो नुकसान होता है। तो इसके लिए ध्यान रखो, अगर आप सीरियसली करना चाहते हो तो करो, नहीं तो फिर ऑनलाइन कर लो, है यहाँ पे मिल जा रहा है आपको। यहाँ पे एट्टी परसेंट तो मिलने ही वाला है, सेवेंटी एट्टी परसेंट। बाकी और कुछ नई चीज़ें होंगी जो बैच में होने ही वाली है, अलग अलग प्रोग्राम्स, इंटरव्यूज़ वाले, सी के भी बाद में होंगे। बाकी सिलेबस जो है वो कवर हो ही रहा है, ठीक है। ऑफलाइन ऑनलाइन आप जैसे भी चाहो कर सकते हो, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं मुझे। अब आगे चलता हूँ मैं, मैं आपको एक बात बता देता हूँ सबसे पहले यहाँ पे हेडर फाइल्स क्या होती हैं हमें आज अच्छे से समझना है। पहले आप जब प्रोग्राम शुरू करते हो तो हम कभी-कभी इन लाइंस को नहीं लिखते। Hash include S T D I O dot H, N C ने ऐसा रूल बना ही दिया है, इसके लिए नहीं लिखता है। हैश इंक्लूड, और नए नए सॉफ्टवेयर्स इनबिल्ट ऐसे होते हैं कि ये लाइंस ना लिखो तो भी चलेगा, लेकिन ये लिखना चाहिए। पहले के समय पे तो लिखा जाता था। और फिर अपना प्रोग्राम शुरू होता है वॉइड मेन, और उसके बाद फिर आप ऐसे लिखते हो, प्रिंटफ लिखते हो, देखो हेलो वगैरह प्रिंट कराने के लिए, और आप स्कैनएफ लिखते हो, कुछ कीबोर्ड से इनपुट वगैरह लेने के लिए देखो लिखते हो स्कैनएफ, फिर आप गेट सी एच वगैरह भी लिखते हो, कुछ भी लिखते हो प्रोग्राम। हर एक के बारे में कहीं ना कहीं बताया गया है। प्रिंटफ के बारे में इसके अंदर बताया। अब आप बोलोगे इसके अंदर मतलब क्या, ये नहीं समझ में आया, रुको बताता हूँ। जब आप कंपाइल करते हो ना पहली बार, कंपाइल या मतलब बिल्ड करते हो, दबाते हो कि नहीं उस बटन पे, तो कंपाइलर का काम है चलना कि चलो अब चलते हैं, मुझे कंपाइल करने को कहा जा रहा है। लेकिन कंपाइलर से पहले चलता है PreProcessor. Compiler PreProcessor से ये बोलता है कि तुम पहले अपनी लाइंस चला लो ना जाके, तुम्हारी तो हैश वाली लाइंस होती है ना, जाओ उसको चला लो, फिर मैं प्रोग्राम को चलाऊंगा और कंपाइल करूंगा। तो कंपाइलर कंपाइल जब आप करते हो तो पहले PreProcessor, उसका नाम ही है PreProcessor, पहले प्रोसेस करने वाला PreProcessor. वो अपना काम क्या करेगा, आ जाएगा हैश वाली लाइंस को ढूंढते ढूंढते यहाँ पे। हैश के आगे जो कुछ लिखा होता है ना, ये PreProcessor के लिए कमांड है। क्या कमांड है? कमांड ये है, उसे इंक्लूड कराना है क्या, S T D I O dot H नाम की एक फाइल। दिखाता हूं अभी ये फाइल, इसको ना स्क्रीन पे ला देना, बस आपको दिखाई नहीं देगी, आ जाएगी। मान लेते हैं इसमें 700-800 लाइंस का कोड लिखा हुआ है, स्क्रीन पे आ गई। फिर अगली बार हैश पड़ेगा, फिर इंक्लूड, क्या इंक्लूड करना है, कोनियो डॉट एच, इसमें भी 700 लाइन का कोड लिखा हुआ है। और आपका प्रोग्राम है 1 2 3 4 5 6 लाइन का।
1406 लाइंस को कंपाइलर कंपाइल करता है। इतनी भी नहीं, बहुत सारी होती है और भी, मैं वो लिख नहीं रहा हूं। क्यों? क्योंकि जब इस फाइल को आप ओपन करोगे ना, अभी दिखाता हूं S T D I O dot H, इसके अंदर भी लिखा हुआ है हैश इंक्लूड और किसी फाइल का नाम है, हैश इंक्लूड और किसी का नाम है, वो भी ओपन होते होते जाती है, सारी फाइल्स आ जाती हैं और फिर जाके कंपाइलर कंपाइल करता है। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो प्रिंटफ लिखते हो ना, इसके बारे में इसके अंदर ही तो बताया गया है S T D I O dot H. Printf क्या होता है, उसको चलना कैसे है, सब कुछ बताया हुआ है। तभी तो आप लिख पा रहे हो, तभी तो स्क्रीन पे प्रिंट हो रहा है, नहीं तो ऐसे कैसे होता। प्रिंटफ की जगह कोई और वर्ड लिख के देखो, होगा क्या? नहीं होगा। प्रिंट लिख के देखो, नहीं होगा। प्रिंट एफ है ना, प्रिंट जी लिख के देखो होगा, प्रिंट एच लिख के देखो होगा, प्रिंट जेड लिख के देखो होगा, नहीं। प्रिंटफ के बारे में बताया गया है इसलिए हो रहा है। दूसरी चीज कोनियो डॉट एच लिखा हुआ है, हाँ, तो कोनियो डॉट एच के अंदर अब मैं आपको बता देता हूँ प्रिंटफ और स्कैनएफ दोनों के, के बारे में कहाँ बताया गया है, S T D I O dot H के अंदर। गेट सी एच के बारे में बताया गया कोनियो डॉट एच के अंदर, इसीलिए आप गेट सी एच को यूज करते हो। लेकिन आप बोलते हो जब मैं इंक्लूड करता ही नहीं फिर भी तो चल रहा है, ऐसा रूल है इसलिए चल रहा है। आजकल के इनबिल्ट सॉफ्टवेयर होते हैं कि वहां पे इनबिल्ट होता है hash include S T D I O dot H और कोनियो डॉट एच ना लिखा जाए तो भी चलेगा प्रोग्राम। मैं वैसे ही करता हूँ, टर्बो सी में भी वही करता हूँ, दिखाया था ना पिछले ही लेक्चर में मैंने दिखाया था आप लोगों को। तो एक ये चीज हो गई। अब आते हैं हम अपने आगे चलते हैं अभी। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, आपको दिखा देता हूँ वो S T D I O dot H वगैरह जो कोनियो डॉट एच वाली फाइल है, आप भी देख लो कहाँ है। कोड ब्लॉक्स मैंने इंस्टॉल किया था यहाँ पे, हाँ मिल गया कोड ब्लॉक्स। अब इसके अंदर मिंग जी डब्ल्यू इंक्लूड, बहुत अंदर ढूंढना पड़ेगा, मुझे याद नहीं है। एक काम करता हूँ, यहीं पे सर्च कर लेता हूँ एस टी डी आई ओ, हाँ मिल गई, अच्छा है ना, यही है ना। राइट क्लिक किया, ओपन फाइल लोकेशन करता हूँ। हाँ एस टी डी आई ओ दिख रहा है कितना अंदर है। एक कोनियो डॉट एच भी आपको दिखाता हूँ, मिंग डब्ल्यू में आया कोनियो डॉट एच मिला। इसको देख लेते हैं किस फोल्डर में, ओपन फाइल लोकेशन, ये दिख रहा है क्या कोनियो दिखा? इसको ओपन कर देता हूँ ताकि आप लोग देख पाओ। इसके अंदर नोटपैड में कर दूं क्या, कहीं भी करो, उससे कुछ नहीं होता। ये देखो, रुको नोटपैड में ही कर देता हूँ।
अब कोड ही तो लिखा हुआ है, कहीं भी करो। ये लो, hash define hash include C R T D E F S dot H, इसको भी इंक्लूड करेंगे, उसके अंदर भी कोड है। ऐसे सब फाइल एक दूसरे से जुड़ी हुई है, आपको कुछ जानने की जरूरत ही नहीं है। आपको कोनियो डॉट एच क्या है ये भी जानने की कोई खास जरूरत नहीं, उसके अंदर बहुत कुछ है। ये क्या, ये देख सकते हो आप, हैश डिफाइन वगैरह। इन्हें Macros PreProcessor, अभी बताता हूँ क्या होता है, प्री Macros बोलते हैं। हैश लगा दिया तो ये सारा PreProcessor वाला हिस्सा है, क्योंकि PreProcessor का काम है हैश वाली लाइंस को चलाना, तो यही करने वाला है वो। ये देखो, अब इसमें गेट सी एच के बारे में बताया गया है। अभी तो मैंने बोला ना कोनियो डॉट एच के अंदर गेट सी एच के, सर्च करके देख लेते get C H word, search का ऑप्शन रहता है शायद इसमें, फाइंड गेट सी एच ना मिला है। देखो ये कहीं और कनेक्टेड है किसी और से, कहीं और किसी से, कहीं और किसी से, सब ऐसे जुड़ी हुई है। और इसका जो वर्किंग है, क्यों ना हम एक हेडर फाइल बना दें, लेकिन यहाँ पे तो परमिशन ही नहीं देगा बनाने को। ये क्या बोल रहा है, इधर क्यों बना रहे हो आप? हाँ बनाने नहीं, ये तो, अरे मुझे फोल्डर नहीं टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बनाना है, डिलीट कर देता हूँ इसको पहले। नहीं इसमें तो फाइल का ऑप्शन ही नहीं आ रहा, रुको ना, फिर इधर ही बना लो ना डेस्कटॉप पे, न्यू, अब तो आ रहा है टेक्स्ट, इसका नाम रख देता हूँ जैसे कि Akash, Akash dot T X T file है ना, इसमें लिख देता हूँ int a is equal to five, int b is equal to seven, int c equal to a plus b, बस इतना लिख के छोड़ देते हैं। देख लो, एक फाइल बनाई और मैंने उसके अंदर ये डाल दिया। इस फाइल को हम उसी फोल्डर में डाल देते हैं जहाँ पे कोनियो डॉट एच है। डाल दूं? ये चीज़ आप कभी देखे भी नहीं होगे जो अभी बता रहा हूं मैं। यहाँ पे ना, यहाँ डाल देता हूँ, जबरदस्ती डाल दिया मैंने। आई आकाश नाम। यहाँ पे कोई छेड़खानी मत करना कहीं किसी भी फाइल के साथ। अभी जो मैं कर रहा हूँ कर दिया और मेरे पास आओगे सॉल्व करो तो मैं भी नहीं कर पाऊंगा, आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, नया इंस्टॉल करना पड़ेगा कोड ब्लॉक्स। मुझे क्या पता क्या बनाया गया है उसके अंदर, आप मेरे से सवाल नहीं पूछ सकते। आकाश यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद यहां से मैं आया यहाँ पे मेरे प्रोग्राम में, प्रोग्राम शुरू करता हूँ। अभी यहाँ पे क्या करूंगा मैं ना, आकाश के अंदर क्या लिखा था हमने, एक बार रुको पढ़ लूं, मैं भूल गया। ए बी सी ना, तीन मेमोरीज बना के उसके अंदर डेटा रखा हुआ है। रुको नया प्रोग्राम बनाते हैं।
बनाऊं, यहाँ पे लिखेंगे, पहले सेव कर लेते हैं इसको, अपने उसी फोल्डर में रखेंगे अगस्त वाले में, जहां हम सारे प्रोग्राम सेव कर रहे हैं। देखो ये, और इसका नाम रख देता हूं मैं हेडर फाइल्स डॉट सी ना, ये नाम रख देता हूं। यहां आने के बाद वॉइड मेन से अपना प्रोग्राम शुरू होता है। ऑलरेडी अपने पिछले पांच लेक्चर सी प्रोग्रामिंग के हो गए हैं, तो इन सब सारी चीज़ों को पढ़ लिया हमने। छोटे छोटे पार्ट्स मैंने बनाए हुए हैं हर लेक्चर के, एक घंटे के जो पार्ट्स हैं उसको चार चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, पाँच चार में। तो टोटल ऐसे आपको सौ लेक्चर्स की सीरीज मिल जाएगी। प्लेलिस्ट में अपने चैनल पे आराम से पढ़ सकते हो। हाँ वो दो सौ हो सकती है, लेकिन वो सौ अगली नहीं डालने वाला हूँ वहां पे, जो यहाँ पे कवर होगा वो एक सौ अस्सी एक सौ सत्तर तो होगा ही, तो वो वहां पे नहीं, पूरी C लैंग्वेज उस पर रहेगी। अब इसके बाद देखो हैश नहीं, आप लिखो यहाँ पे हैश इंक्लूड, आकाश नाम रखा था क्या, आकाश डॉट टी एक्स टी, यही फाइल बनाई थी, कर दिया इंक्लूड। प्रिंट करा देते हैं किसको, ए बी सी, तीन मेमोरीज थी ना, सी को करा देता हूँ, सी को। देखते हैं रन करके चलता है क्या। यहाँ पे एरर आ गई है, एरर ये है, रुको देख लेते हैं यहाँ पे क्या गलती हुई है। ये देखो, ये इसने डिटेक्ट जरूर किया है आकाश डॉट टी एक्स टी को, देख सकते हो। ठीक, पहली बात तो इसको मैं अभी यहाँ से हटा रहा हूँ, रुक जाओ। एक ए बनाया, एक बी बना के उसमें सेवन रख देता हूँ, बस अभी ये दो चीजें की। अच्छा यहाँ से रुको, इसको पहले क्लोज कर दूँ, ये तो हैंग हो गया पूरा। इसको यहाँ से हटाता हूँ, एक ही लाइन में सारी मेमोरीज बना लेता हूँ, ऐसे इसको रखता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ। कोड ब्लॉक्स भी क्लोज हो गया, एक बार और ओपन करता हूँ, वही फाइल ओपन करते हैं, और वो किस फोल्डर में है, अगस्त वाले में ना, अगस्त ट्वेंटी थ्री सी प्रोग्रामिंग, उसके बाद क्या नाम था, हेडर फाइल्स। एक बार और कंपाइल करेंगे, ए को पहले ए को प्रिंट करा के देखते हैं क्या होता है।
नहीं ये पिछली क्लोज नहीं हुई क्या? क्लोज तो हुई। सेव भी किया मैंने। अच्छा चेंजेस किसमें किए देख लेते हैं। अरे मैंने एक गलती कर दी, इसमें चेंजेस हुए हैं क्या? हाँ मैंने बाहर के डेस्कटॉप वाले पे चेंजेस किए। ए कॉमा बी कॉमा, बस ए में फाइव बी में सेवन। यहाँ पे सेव किया, इसको क्लोज किया। अब कहाँ गया ये? नहीं ये यहाँ आया। एक बार और इसको चलाते हैं। ये आप देख सकते हो फाइव प्रिंट हो रहा है। देखे फाइव प्रिंट हुआ। ए में क्या रखा था? फाइव ही रखा था। आप बोलोगे कहाँ रखा है? अरे इस हेडर फाइल में रखा है, लेकिन हेडर फाइल इंक्लूड ना करो अगर तो एरर आएगी। दिखाऊं? ये देखो आ गई। ये बोल रहा है, अब एनसी ने ये थोड़ी रूल बनाया है कि hash include Akash dot T X T को भी अगर आप नहीं इंक्लूड करोगे तो भी चलेगा। ये रूल उन्होंने नहीं बनाया, उन्होंने दो रूल दिए थे आपको, एस टी डी आई ओ और कोनियो डॉट एच वाले, आपने उसको फॉलो कर लिए। अब अपने मन से हेडर फाइल बनाओ, ब-, बनाओगे और बोलोगे बिना इंक्लूड करे चलना चाहिए, क्यों? क्यों चलना चाहिए? वो नहीं चलेगा। यहाँ पे देखो error, undeclared, A is not declared. तो याद रखना हेडर फाइल क्या होती है अभी आपको समझा होगा। एक बात और बताता हूँ, जैसे कि ये आपने प्रोग्राम लिखा, इसका नाम है first program, first dot C program type किया। जब आप कंपाइल करते हो ना, कंपाइल कंपाइल करने के बाद एक क्या काम होता है, इंक्लूड वगैरह होता है, PreProcessor चलाता है और आपकी 6-7 लाइन को 1400 लाइन में कन्वर्ट कर देता है, बड़ा बना के देता है। और भी होता होगा, मैं तो एक अंदाजा बता रहा हूँ। एक नई फाइल बनती है, इसका एक्सटेंशन होता है फर्स्ट डॉट ओ बी जे। आप बोलोगे ई एक्स ई कब बनती है, हमारे लिए तो वही मेन है। वो ये नहीं बनती, पहले ये बनती है। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम ये सोच रहा है अरे ये वाली फाइल जो है ये मैं समझ नहीं सकता ये क्या लिखा हुआ है, मुझे तो ई एक्स ई फाइल चाहिए। तो फिर लिंकर क्या करता है, कुछ लाइब्रेरी फाइल्स को जमा करता है, लाइब्रेरी फाइल्स को, और इस ऑब्जेक्ट फाइल को लेता है और लिंक कर देता है। लिंकर का काम ही है लिंक करना लाइब्रेरी फाइल्स को, और जो ऑब्जेक्ट फाइल बनी है इसको लिंक करने के बाद जो नई फाइल बनती है वो होती है first dot E X E.
याद रखना। आप कभी भी किसी भी प्रोग्राम को कंपाइल करके देखो, रुको दिखाता हूँ। ये Akash dot T X T की मुझे कोई ज़रूरत नहीं, मुझे इंक्लूड नहीं करना। एच एक्सटेंशन दो, टी एक्स टी दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। एच क्यू देते हैं हेडर फाइल, हेडर मतलब हेड मतलब सिर, पहली लाइंस जो लिखनी है आपको हेडर वाली फाइल्स, बस। बाकी आप हेडर की जगह टी एक्स टी एक्सटेंशन दोगे तो भी सही है। अगर S T D I O dot H की जगह S T D I O dot T X T भी बनाते तो क्या दिक्कत थी, उनके हिसाब से कुछ होगा, उन्होंने बनाया होगा। यहाँ पे हेलो को प्रिंट कराना चाहता हूँ डेस्कटॉप पे हेलो, लेकिन इस प्रोग्राम को मुझे डेस्कटॉप पे सेव करना, सेव एज, और इसको डेस्कटॉप पे रखना चाहता हूँ। ये देखो डेस्कटॉप पे इसका नाम रख देता हूँ new program dot C, new program dot C. एक नई चीज दिखा रहा हूँ, देखते हैं बनी। ये सब क्लोज कर दिया, आकाश को क्लोज कर दूं, हाँ दिख रही है। अभी हमें ये चीज देखनी है, क्या इसके बाद कोई फाइल बनेगी? कंपाइल करके देखूंगा अभी। ये देखो, करूँ कंपाइल, बिल्ड, दो फाइल्स बन चुकी है, देख लो। बिल्ड करने पे, कंपाइल करने पे दो फाइल बनती है। ये है ओबीजे फाइल, दिखाऊं ये क्या ऑब्जेक्ट ओ फाइल लिखा हुआ है, ओ फाइल। रुको राइट क्लिक करके ही आपको दिखाता हूं। ये देखो, ये है O file dot O, OBJ बोलते हैं उसको, ऑब्जेक्ट फाइल। इसको और किसको लिंकर लिंक करता है, इसको और किसको लिंक करता है लिंकर? लाइब्रेरी फाइल्स को, और एक नई फाइल बनाता। मतलब ऐसा समझो कि ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरीके से समझने लायक नहीं बना है, ऑब्जेक्ट फाइल को भी वो समझ नहीं पा रहा अच्छे से, इसीलिए लाइब्रेरी फाइल को। और जैसे आपने इंग्लिश सीख ली, लेकिन हो सकता है कुछ वर्ड्स आपको अभी भी ना पता हो इसका मीनिंग क्या होता है, तो आपने एक डिक्शनरी यूज की, मतलब एक लाइब्रेरी फाइल और आप मिल के फिर आप बन गए समझने लायक। जरूरत पड़ती है ना, वैसे ही यहाँ पे हो रहा है। तो ये दो फाइल्स बनती है, यही है हेडर फाइल्स की कंसेप्ट। और इस तरीके से हमारे लिए एक सी फाइल्स ही मेन है, हमें उसे ही चलाना। आप अगर मुझसे पूछते हो कंपाइल करने पे दो फाइल क्यों बनती है, जवाब दे दिया आपको। एक ऑब्जेक्ट फाइल बनती है, उसके बाद उसके साथ लाइब्रेरी फाइल्स कंबाइन होती, लिंकर कंबाइन करके एक नई फाइल बनाता है, वो कौन सी होती है? ई एक्स ई फाइल, वही हमारा सॉफ्टवेयर है। आपको इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद रखना है। चलो फिर और आगे चलते हैं।
किसी का मैसेज है कि हेलो वर्ल्ड प्रिंट करिए। मैंने ऑलरेडी ये सारे लेक्चर्स इससे पहले पढ़ा दिए हैं एक से पाँच में, आप वहाँ से देख लो कि मैंने किस तरीके से चीज़ों को समझाया। अब हमारा अगला लेक्चर चल रहा है जिसमें हम ये सब चीज़ें पढ़ रहे हैं। और आप चाहो तो आप ऐसा भी लिख सकते हो, हैश डिफाइन। आप बोलोगे डिफाइन क्या, ये जो है ना इसको मैक्रो बोलते हैं, Macros, हैश इंक्लूड Macros और hash if macros, hash else macros, hash if and def, अलग अलग बहुत सारे हैं। ये करते क्या है, जैसे कि अगर आपने लिखा हैश डिफाइन, आप बोलते हो पी आई को 3.14 पाई की वैल्यू, तो आप जब जब प्रोग्राम में पी आई वर्ड यूज करोगे वो अपने आप रिप्लेस हो जाएगा 3.14 से, जब जब यूज करोगे। मतलब अगर आपने प्रोग्राम में बोल दिया पी आई, मतलब ये 3.14 है, आपने डिफाइन किया है। अब ये जो PreProcessor है आप उसको क्या कमांड दे रहे हो, डिफाइन। डिफाइन कर दो, पी आई का मतलब 3.14 बस। तो अगर आप P I pi into R into R, pi R square, R क्या है, आप यहाँ पे लिख दो क्या, आर की वैल्यू है 6, रेडियस 6 है, बस इसको ही प्रिंट कराना है क्या, डायरेक्ट प्रिंट करा सकते हो, प्रिंट एफ और प्रिंट करा दिया जाए किसको, दिखाता हूँ, परसेंट एफ कॉमा बस। अब यहाँ पे मैंने इस तरीके से लिखा हुआ है, इसको रन करते हैं, इसको यहाँ से एक प्रॉब्लम है, हाँ लेकिन अभी नहीं होगी क्योंकि आपने 3.14 लिखा है, 113 आ रहा है ना, पाई की वैल्यू कितनी है 3.14 डेसिमल में है, उसका मल्टीप्लाई करोगे किसी इंट टाइप के डेटा के साथ तो रिजल्ट डेसिमल में आ जाएगा, इसीलिए परसेंट एफ सही है, डेसिमल में ही आएगा, कोई इशू नहीं। लो हो गया। अभी मैं परसेंट डी लिख के देखता हूँ, अरे परसेंट ही लिखा खाली, परसेंट डी हम यूज करते हैं नंबर्स के लिए, आप लोगों को पता है। देखो गलत बता रहा है, नहीं बता पा रहा है। आप बोलोगे अरे यार इंट टाइप का डेटा था, मैं प्रिंट करा रहा हूँ, क्यों नहीं हो रहा। आप मुझे बताओ ये फ्लोट टाइप का डेटा है, जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हो किसी इंट टाइप के डेटा के साथ तो रिजल्ट फ्लोट में आता है, और उसको प्रिंट कराने के लिए परसेंट एफ लिखना बहुत जरूरी है। तो बहुत सारे बच्चे ये नहीं करते, तो सबको फ्लोट में रख दिया करो, टेंशन नहीं रहेगा फिर आपको। तो इस चीज, ऐसी छोटी मोटी ही गलतियां तो हमसे होती हैं, बाकी ऐसी कोई बड़ी गलती हम नहीं करते, ऐसी छोटी गलतियां ही करते हैं।
हो गया यहाँ पे। इसके बाद एक का कमेंट है, क्या एआई की वजह से कोडर्स की जॉब चली जाएंगी फ्यूचर में? 1980 में भी, 90 में भी ये माना जाता था कि कंप्यूटर अगर आता है, ज़्यादा यूज़ किया जाएगा तो लोगों की नौकरियां जाएंगी। फिर समय बदला, कंप्यूटर आया, उसको चलाने के लिए लोगों की ज़रूरत पड़ी, वो चल रहा था, कोई नौकरियां नहीं गई। पिछले 20, 30, 40, 50 साल से ये कहा जा रहा है कि नौकरियां जाएंगी, मशीन्स आएंगी, मैकेनिकल के ज़्यादातर काम मशीन्स ऐसी आ चुकी हैं, उस पर हो रहा है। लेकिन फिर नए नए चीज़ों को खोजा जाता है, उस पर काम किया जाता है, टेक्नोलॉजी बदलती है। हम एक ही चीज़ पे कितने समय तक काम करेंगे, हमें और आगे जाना है। तो टेक्नोलॉजी भी समय के साथ बदलती है और एआई भी अगर आता है तो एआई को चलाने के लिए तो आदमी चाहिए, उसको चलाएगा कौन? तो वहां पे बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होंगी एआई को चलाने के लिए। फिर उसको चलाने के लिए दिमाग की जरूरत होगी। सब कुछ वो नहीं सोच पाता, सारे डिसीजंस वो नहीं ले सकता, उसमें भावनाएं नहीं होती कंप्यूटर में। बहुत सारी ऐसी चीजें अगर उस पर काम भी किया जाए तो। फ्रांस ने लेकिन बैन किया है, मैं भी पढ़ रहा था, एआई जो है कुछ एप्लीकेशंस जो है उन्हें बैन कर दिया है। ठीक है, उन्होंने उनके कंट्री में बैन किया है। बहुत सारी कंट्रीज अभी काम कर रही है कि आगे और भी जॉब्स आएंगी, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। उसको चलाने के लिए इंसानों की ज़रूरत ही पड़ेगी और और भी नई चीज़ें आएंगी समय के साथ, समय बदलेगा, चीज़ें नई आएंगी, ये सब पुराना हो जाएगा हमारा ये समय, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला खास। अब आगे चलते हैं। यहाँ पे इसको यहाँ से हटा देता हूँ। चलो आपको ये आइडिया आ गया। हैश इफ अगर आप लिखते हो, रुको, आपने लिख दिया, मान लेते हैं हैश डिफाइन और बोल दिया x की वैल्यू होगी कितनी, 1। अब अगर आप प्रोग्राम में कहीं पे अपने मन से लिख देते हो हैश इफ, ये देखो इतने सारे हैं। अब इसके अंदर कोई लाइन लिखता हूं, अपने आप एंड इफ आ गया। मैंने लिखा क्या, नहीं लिखा, एंटर बटन दबाया, अपने आप आ गया। और मैं बोल देता हूं, नहीं इफ के आगे लिख दूं क्या, आर प्रिंटफ है, आ, बोल देता हूं हेलो, या फिर हाँ हेलो। आप बोलोगे लाइन नहीं चलने वाली, हैश एल्स लिखूं, हाँ। अब देखते हैं, अरे हाँ ये चलेगी।
ना। इसका कलर देखो और इसका कलर देखो, कुछ फर्क लग रहा है कि नहीं आपको? लेकिन आर की जगह अगर मैं एक्स लिखूं, ये देखो एक्स में कितना है? वन। वन का मतलब होता है ट्रू, वन का मतलब होता है ट्रू। If one मतलब ट्रू तो इफ चलेगा। इफ अगर ट्रू रहा तो इफ चलता है, ट्रू नहीं रहा, यहां जीरो लिख दूं, नहीं, देखिए अब नहीं चल रहा, वन लिख दूं, हाँ आप खुद ही समझ गए, तो ये चलेगी ये लाइन। तो आप कभी भी कहीं भी इसको यूज कर सकते हो, आप वैल्यू असाइन कर दो और उसके हिसाब से आप कोई इस तरह का काम कर सकते हो। ये देखो हेलो प्रिंट हो रहा है। तो ऐसी बहुत सारी चीजें आप उसके ऊपर काम कर सकते हो। अब आते हैं, ये सब कंसेप्ट छोड़ दो, अब हमें पहले सीखना है कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं। बस ये इतना ही है, कुछ खास नहीं। आप इसको पढ़ सकते हो आराम से घर पे, कुछ और चीजें आपको मिल जाएंगी उसके अंदर। हमें सीखना है कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं, बहुत जरूरी चीज है, नया टॉपिक है, इसके बारे में हम बात करेंगे। अब सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं if statement, उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं if else statement, उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं if else if else statement. तीन टॉपिक्स हैं C लैंग्वेज में। अब आते हैं, ये सब हटा देता हूं, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है इसलिए पहले दूसरे लेक्चर, लेक्चर में मैं ये सब चीजें नहीं पढ़ाता, हटा दिया। और इसको मैं सेव कर लेता हूँ उसी फोल्डर में, if else इसका नाम रख देता हूँ जहाँ मैं अपने सारे प्रोग्राम्स रख रहा हूँ। मेरा जो ड्राइव है डी ड्राइव, और उसके बाद उसके अंदर का फोल्डर है अगस्त में, हाँ ये इसका नाम रख देता हूँ if else dot C. आखिर में इसका मतलब क्या है? मैंने आपको हमेशा पढ़ाते समय एक चीज बताई हुई है, प्रोग्राम लिखते समय वॉइड मेन लिखा करो और लास्ट में गेट सी एच लिखा करो, कोई भी प्रोग्राम जब भी आप शुरू करोगे तो। यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद देखो यहाँ पे मैं लिखता हूं इंट एक्स, एक मेमोरी बना ली और उसमें रख दिया सेवन। मैं आपको एक बात बताता हूं कि जब आपको लगे कि या तो ये लाइन चलानी है या तो ये लाइन चलानी है, दो लाइन है, दोनों में से किसी एक लाइन को चलाना है या फिर एक ही लाइन है उसको चलाना है कि नहीं चलाना है, ऐसे टाइम पे हम इफ को यूज करते हैं। जैसे कि यदि, इफ का मतलब है यदि X बड़ा रहे किससे? जीरो से। यदि x बड़ा है किससे? जीरो से, तो क्या करना है? इफ का कहना है कि ये जो मेरे करली ब्रैकेट्स है ना, इसमें बताओ, ये मेरे करली ब्रैकेट्स हैं, ये इफ के अपने पर्सनल करली ब्रैकेट्स हैं, इसके अंदर बताओ तो क्या करना है। लेकिन पहली बात तो ये बताओ, क्या x सच में बड़ा है क्या जीरो से? हाँ, उसमें सेवन है, वो तो बड़ा ही है। आपने यहाँ क्या लिखा, x में क्या रखा है? सेवन रखा है। यदि x बड़ा है जीरो से तो क्या करना है? बोल देना है इट इज पॉजिटिव, सबसे अच्छा। हाँ, कोई भी नंबर जीरो से बड़ा रहे तो पॉजिटिव ही तो होता है, बस। अब इसको रन करते हैं, इस प्रोग्राम को देखते हैं पॉजिटिव दिखता है क्या। बिल्ड एंड रन, हाँ इट इज पॉजिटिव दिख रहा है, सही जवाब है। एक काम करते हैं, इसमें माइनस सेवन रख के देखते हैं, कुछ नहीं प्रिंट हो रहा, नहीं हुआ। यहाँ आपने लिखा ना यदि x बड़ा रहे जीरो से तो चलाओ, कोई कंडीशन लगा दे रहे हो। यदि आप पढ़ाई करोगे तो आपको मोबाइल मिलेगा, अगर मैं ऐसा बोलता हूँ, या तो आपके घर पे बोला जाता है कि अगर आप पढ़ाई करते हो तो आपको मोबाइल मिलेगा, करोगे तो मिलेगा, एल्स नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे आप पहली बार पढ़ाई कर रहे थे, इसीलिए ये लाइन प्रिंट हुई, आपने नहीं की तो वो लाइन नहीं प्रिंट हुई, दोनों चीजें बस यही है। इफ के बाद कभी सेमी कोलन मत लगाना, आप बोलोगे वैसे तो हर लाइन के बाद लगाना पड़ता है ना। यदि x बड़ा है जीरो से तो कुछ मत करो, आप ऐसा बोल रहे हो, सेमी कोलन मतलब एंड कर देना, ये मत लगाओ। लेकिन इफ के बाद जरूर ब्रैकेट्स लगा के कंडीशन लिखना, ये रूल होता है, तो आपको लगाना ही पड़ेगा, तो मैंने लगा रहा हूं यहाँ पे इस तरीके से। अब एक और चीज, मैंने पहला टॉपिक इफ स्टेटमेंट बताया, अब बता रहा हूं आपको इफ एल्स स्टेटमेंट। प्रिंटफ क्या लिखूं? इट इज निगेटिव लिख देता हूं डायरेक्ट। आप बोलोगे कि लेकिन इट इज निगेटिव आपने लिख तो दिया है, ठीक है। कोई नंबर अगर बड़ा रहे जीरो से तो पॉजिटिव, एल्स बोल रहा है ये मेरे करली ब्रैकेट्स हैं ये वाले, और मेन बोल रहा है ये मेरे हैं, इसीलिए सेमीकोलन मत लगाओ। जब करली ब्रैकेट शुरुआत करनी होती है ना, उसके पहले सेमीकोलन नहीं लगाते। मेन को स्टार्ट किया, हाँ, इफ को किया, हाँ, ये क्या, इसलिए सेमीकोलन नहीं। एल्स को किया, हाँ, ये क्या, एल्स के बाद कंडीशन नहीं लगाते, ये भी रूल है, ऐसा आप लिख नहीं सकते। यदि एक छोटा है जीरो से तो ये प्रिंट करो, एल्स कभी नहीं लिख सकते आप, एल्स के बाद कंडीशन कभी नहीं लिख सकते, सॉरी।
बहुत सारे बच्चे एल्स के बाद कंडीशन लिखने की कोशिश करते हैं। आज तक ऐसी कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मैंने तो नहीं देखी जहाँ एल्स के बाद कंडीशन लिखी हो, कभी नहीं हुआ ऐसा, जहाँ तक मैंने देखी है, जितनी भी पढ़ी है। इसीलिए एल्स के बाद कभी मत लगाना। और आप यही गलती करके मुझे फोटो भेजते हो कि देखो इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है। कमेंट करके सवाल तो आप पूछ सकते हो जब लेक्चर हो जाता है, कोई दो दिन बाद लेक्चर देखता है, कोई चार दिन के बाद, कोई दस दिन के बाद। कल एक ने पूछा एक्स में सत्रह क्यों दिख रहा है, अब वो एक घंटे का लेक्चर है, मुझे पूरा देखना पड़ेगा, उसमें सत्रह क्यों दिख रहा है ये उसको बताने के लिए, और सत्रह कहाँ दिख रहा है ये भी देखना पड़ेगा उस पूरे लेक्चर में। तो ऐसे सवाल आप ना पूछो, सवाल ऐसे होने चाहिए कि जिसके जवाब मैं दे पाऊं। या तो आप मुझे मिनट बता दिया करो कि पंद्रह मिनट तैंतीस सेकंड पे जो ये प्रिंट हो रहा है ये क्यों हो रहा है, तब भले मैं चेक कर लूं। और म-, अभी उसने पूछा सवाल किसी ने कमेंट में, उसका जवाब मैंने दिया, समझ लो उसने पूछा मुझसे शाम को सात बजे, नहीं देखा आठ नौ बजे तक, मैंने नौ बजे जवाब दिया। फिर वो चार दिन यूट्यूब पे आया नहीं, मैंने उससे ये पूछा कि कितने मिनट पे है वो चीज ये बताओ। चार दिन वो यूट्यूब पे आया नहीं, चार दिन बाद ये बताने आया कितने मिनट पे है वो। उसने वापस देखा होगा, फिर चार दिन के बाद उसने बताया मुझे, और उसके बाद फिर मैं देखूँगा जब, फिर मैं जवाब दूँगा, उसको देखेगा वो पंद्रह दिन के बाद एग्जाम के बाद, क्या फायदा फिर। तो आपको जो पूछना तुरंत पूरा पूछ लिया करो, अच्छे से पूछा करो। बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं मुझे बाद में पूछना पड़ता है किसकी बात कर रहे हो, बोलते हैं क्या, वो बोलते हैं खाली, लेकिन किस लिए क्या बोल रहे हो ये भी तो बताओ, तो वो मुझे नहीं समझता। तो इसके लिए जवाब आप क्वेश्चन पूरा करो ताकि एक ही बार में मैं जवाब दे पाऊं, ये समझ जाओ कि आप क्या, मैं समझ पा रहा हूं कि नहीं, आप जब सवाल पूछ रहे हो तो। अब इफ यदि x बड़ा है जीरो से तो it is positive, else it is negative. मुझे आपसे एक सवाल पूछना है, अगर मैं जीरो एंटर करता हूं तो तुम्हें क्या लगता है क्या प्रिंट होगा? चलो जैसे एक ने पूछा भी अभी सवाल, हाँ तुम बोल रहे हो निगेटिव, तुम बोल रहे हो पॉजिटिव, निगेटिव तुम बोल रहे हो, तुम्हें क्या लगता है पॉजिटिव, और तुम्हें निगेटिव, तुम्हें क्या लग रहा है? क्यों? किसमें कोई नंबर नहीं है? एक्स में है ना जीरो,
ज्यादा नहीं।
तो फिर निगेटिव फिर का, का क्या संबंध है? निगेटिव क्यों बोल रही है? उसके पीछे तो कुछ रीजन हो।
मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है x में रख दो जीरो, चलो रख दिया। और आप बोल रहे हो यदि x बड़ा है जीरो से, जीरो से बड़े कौन कौन होते हैं? वन टू थ्री फोर से लेके इंफिनिटी तक, तो ये सारे क्या हो गए? पॉजिटिव। आपने क्या लिखा? यदि x बड़ा है जीरो से, बड़ा है, पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव फिर प्रिंट। लेकिन इनको छोड़ के उसमें जीरो भी आता है, zero minus one minus two minus three, ये सारे क्या है? निगेटिव। अगर मैंने लिखा होता यहाँ पे x बड़ा या बराबर है जीरो से तो ये आता इट इज पॉजिटिव. मैंने क्या लिखा? X बड़ा है जीरो से, मतलब वन टू थ्री फोर फाइव तो पॉजिटिव, इसके अलावा कुछ भी रहे, फिर माइनस वन जीरो कुछ भी रहे, जीरो भी रहे तो निगेटिव। इसीलिए जीरो, अब ये निगेटिव प्रिंट होगा। लेकिन आपके दिमाग में सवाल है नहीं निगेटिव तो होना नहीं चाहिए जीरो, क्योंकि ना तो वो पॉजिटिव है ना तो निगेटिव है। तो इसके लिए हमारे पास है ना, हम तीन चीजें पढ़ रहे हैं। इफ स्टेटमेंट सबसे पहले पढ़ा, कोई लाइन चलानी है या नहीं तो इफ, सिर्फ इफ। अगर आपको लगता है या तो ये लाइन या तो ये लाइन, तो इफ एल्स, यदि ऐसा है तो ये, नहीं तो एल्स मतलब नहीं तो उसका उल्टा ये हो गया। अब ऐसा है तो ये, यदि ऐसा है तो ये, नहीं तो यदि ऐसा है तो ये, नहीं तो यदि ऐसा है तो ये, इसके अलावा कुछ भी है तो ये। आप लिखोगे इफ, फिर लिखोगे एल्स इफ, फिर एल्स इफ, मतलब बताता हूं कैसे। यदि x बड़ा है जीरो से तो ये, एल्स के बाद इफ लगाया जा सकता है। मैंने अभी बोला था एल्स के बाद कंडीशन नहीं लिखते, मैंने ये नहीं बोला था एल्स के बाद इफ आ जाएगा उसके बाद भी नहीं लिखते, इफ के बाद लिखते हैं, ऑलरेडी मैंने बोला है। तो इफ आया, या फिर यदि x छोटा है जीरो से, जीरो से छोटे कौन कौन है? Minus one minus two minus three, तो it is negative. Else if, या फिर यदि x में जीरो है, डबल इक्वल टू से कंपेयर करते हैं हम, तो क्या बोलेंगे इसे? It is neither negative nor positive. लिख दो सबसे अच्छा, ये लो, बस बात खत्म हो गई। अब इसे रन करा के देखते हैं सच में ये। हाँ बोलोगे एल्स नहीं लिखा, लास्ट में एल्स नहीं लिखा तो भी चलता। यहाँ बीच में कहीं मत लिखना इफ के बाद एल्स, फिर बाद में एल्स इफ, एल्स इफ, ऐसा नहीं होता। एल्स सबसे लास्ट में होना चाहिए या तो नहीं होना चाहिए। यदि ऐसा है तो ये, नहीं तो यदि ऐसा है तो ये, नहीं तो यदि ऐसा है तो ये, इसके अलावा कुछ भी है तो ये एल्स लिख सकते हो लास्ट में, लेकिन जाने तो जरूरत नहीं। या तो इसको भी नहीं लिखते तो भी चलता, ऐसा भी सही है, ये भी सही है।
दोनों का मतलब एक ही है, क्योंकि कोई नंबर जीरो से बड़ा है तो ये, कोई नंबर जीरो से छोटा है तो ये, इसके अलावा क्या होगा, इक्वली तो होगा, और क्या होगा, कोई नंबर बड़ा छोटा या क्या हो सकता है, सिर्फ बराबर, और कुछ नहीं हो सकता। और कुछ हो सकता है नहीं। चलो रन करके देखते हैं। मैंने F9 दबा दिया, डायरेक्ट रन हो जाता है। Neither negative nor positive. VS Code software भी सेम है। मुझे कुछ लोगों के मैसेज आए थे कि आप VS Code use करो। देखो ये लाइट वेट मुझे लगता है, मैं ये यूज करता हूँ। VS Code भी सेम है, आप उसको डाउनलोड करके करो। प्रोग्राम तो एक ही लिखना है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता सॉफ्टवेयर आप कौन सा यूज कर रहे हो। किसी भी सॉफ्टवेयर को यूज करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब जैसे जिसके पास विंडोज 7 वाले पुराने कंप्यूटर हैं, बहुत सारे लोग डाउनलोड नहीं कर पाते इसको। CoDing SeeKho ऐप पे जाओ, स्टडी मटेरियल में या कहीं ना कहीं आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएगा कोड ब्लॉक्स, उसको आप डाउनलोड कर लो। मोबाइल में डाउनलोड जब हो जाए तो उसको ब्लूटूथ से या यूएसबी से या मेल करके अपने कंप्यूटर में डाल दो, फिर इंस्टॉल कर लो। वो जो वर्जन मैंने डाला हुआ है CoDing SeeKho ऐप पे, वो ऐसा वर्जन है अगर आपका विंडोज 7 वाला कंप्यूटर भी है, पुराना विंडोज एक्सपी वाला है तो भी चलेगा। वो वाला वर्जन है 17.12 पुराना वर्जन है। अगर आपको कभी भी लगे आपका सॉफ्टवेयर चल नहीं रहा है, एरर आ रही है, कंपाइल नहीं हो रहा, कुछ अलग ही मैसेज आ रहा है, तो आप 17.12 ये वर्जन डाउनलोड करो, 17 वाला। अभी 20 पॉइंट सब चल रहा है लेटेस्ट वाले, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पुराना करो नया करो, काम तो एक ही करना। सही है, यही फर्क है। तो अब और आगे चलते हैं, इसके बाद देखो क्या करने जा रहा हूं। लेकिन आप यहाँ पे जीरो मत रखो, क्यों? आप यूजर से बोलो एंटर करने के लिए, प्रिंटफ एंटर अ नंबर, सबसे अच्छा एंटर अ नंबर। ये मैसेज पढ़ के यूजर एक नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा तो स्कैनएफ भी लिखो तभी तो कोशिश कर पाएगा, नहीं तो कोशिश भी नहीं कर पाएगा। परसेंट डी और जो भी नंबर यूजर एंटर करेगा उसे रखवा देते हैं एक्स नाम की मेमोरी में। हाँ, अभी चला के देखते हैं, ये तो और अच्छा बन गया प्रोग्राम घुमा फिरा के। पहला नंबर है 5, हाँ इट इज पॉजिटिव आ रहा है, देख सकते हो आप लोग, सही है। लेकिन मैं अगर कुछ और एंटर करूं 9 या फिर minus ninety one, it is negative आ रहा है, सही तो है। एक बार जीरो एंटर करके देख लूं, हाँ नेदर निगेटिव नॉर पॉजिटिव आ तो रहा है, सही तो है। तो इस तरीके से बन गया। Write a C program to check whether the given number is positive और निगेटिव। प्रोग्राम आपके सामने है, क्या कोई नंबर पॉजिटिव या निगेटिव है, बन चुका है प्रोग्राम। तो हमारा क्वेश्चन ये है, write a C program to check whether the given number is positive और निगेटिव। प्रोग्राम आपके सामने है। और, और एक चीज, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, कि write a C program to to find maximum of two numbers. मान लो मैंने आपसे सवाल पूछा और आपको बताना है इसका जवाब, तो आपके दिमाग में प्रोग्राम कभी नहीं आना चाहिए। आपके दिमाग में ये आना चाहिए अगर मुझे प्रोग्राम बनाना है तो इसके लिए मुझे आउटपुट स्क्रीन पे क्या दिखना चाहिए, ये दिमाग में आना चाहिए। अगर यही दिमाग में नहीं आया तो प्रोग्राम आएगा भी नहीं। लॉजिकली आपको अच्छा बनना है तो ये समझ लो आउटपुट स्क्रीन पे क्या दिखना चाहिए। पहला मैसेज दिखना चाहिए एंटर टू नंबर्स। जब पता करना है दो में से कौन सा बड़ा नंबर है तो स्क्रीन पे तो यही दिखना चाहिए, ताकि यूजर पहला नंबर एंटर करे, दूसरा नंबर एंटर करे। अब जो भी बड़ा है वो दिखना चाहिए। 71 is greater, लो हो गया। हाँ, लेकिन अगर यहाँ 88 होता तो दिखता 88 is greater, जो भी बड़ा होता वो। ये प्रोग्राम आपको बनाना है। जब प्रोग्राम बनाना शुरू करोगे ना, आप क्या किया करो, आउटपुट स्क्रीन बन गया, अब प्रोग्राम के लिए क्या किया करो, मेन लिखा करो और ये लिख लिया करो और गेट सी एच भी लिख लिया करो। ये तो मैंने आदत डलवाई दी आपकी। क्या दिखना चाहिए पहला मैसेज, एंटर टू नंबर्स। तुरंत ये लिखो और ये प्रोग्राम रन करके देखो हो रहा है क्या। तुरंत देख लो कोई एरर तो नहीं है। हो गया, एंटर टू नंबर्स प्रिंट हो गया। रन करो, हो रहा है, लेकिन नंबर एंटर करवा नहीं पाओगे क्योंकि आप अपने प्रोग्राम में स्कैनएफ नहीं लिखे हो। तो स्कैनएफ लिखो दो बार, या तो एक ही बार स्कैनएफ लिखो, दो बार परसेंट डी परसेंट डी लिख लो। और जो भी यूजर एंटर करेगा, एक को एक्स में रखवा लो, एक को वाई में। अरे लेकिन जब आपने एक्स और वाई नाम की मेमोरी बनाई नहीं है तो रख कैसे रहे हो? हाँ तो याद आया अभी मुझे, तो अब मैं बनाऊंगा। लेकिन जब मैं प्रोग्राम शुरू करता तो मुझे याद नहीं आता, इसीलिए आप हमेशा बोलते हो कि हम जब प्रोग्राम शुरू करते तो हमसे लॉजिक नहीं लगता। सही बात है ना, याद कैसे आएगा? करना क्या है वो तो बाद में पता चला, मेमोरी की जरूरत है प्रोग्राम लिखते समय, इसीलिए आउटपुट स्क्रीन बनाओ। तो आप सही हो, आप गलत नहीं हो, प्रोग्राम आपसे नहीं बन रहा है, सही बात है, नहीं बनता प्रोग्राम। आपको बनाना है प्रोग्राम कैसे, आउटपुट स्क्रीन बनने के बाद। अब यूजर ने एक्स और वाई में रखवा दिया, एक्स में रखवा दिया 71, वाई में रखवा दिया 8। थोड़ा तो सोचना पड़ेगा ना आपको। अब ऐसा क्या करूं कि दिख जाए it is greater या फिर दूसरा ग्रेटर। आपको भी एक चीज पता है, अगर आगे ऐसा कुछ करना है तो आपको यहां लिखना पड़ेगा if. If इसीलिए तो पढ़ाया आज, यदि x बड़ा है किससे, y से, हाँ तो क्या बोलना है, सेमीकोलन मत लगाना, इफ बोल रहा है मेरे करली ब्रैकेट में ही बोलना, प्रिंटफ यदि x बड़ा है y से परसेंट डी इज ग्रेटर बोल दो। अब क्या परसेंट डी की जगह लिखोगे जानते हो? कॉमा करके जो भी एक्स में, एक्स में क्या है 71। अच्छा मतलब 71 इज ग्रेटर दिखेगा। हाँ सही है ना। फिर आपने क्या लिखा, यदि एक्स बड़ा है वाई से तो एक्स इज ग्रेटर, एल्स नहीं तो कौन ग्रेटर, लिख दो print percent D is greater comma Y, बात खत्म। अब आप बोलोगे लेकिन दोनों इक्वल रहे तो, तो फिर, तो फिर
S
यहाँ पे लिख देता हूँ मैं इफ, अ, कौन सा प्रोग्राम था, मैक्स टू ना, डॉट सी, वॉइड मेन से मेरा प्रोग्राम शुरू होगा, लिखा मैंने और गेट सी एच भी लिखा इस तरीके से, और यहाँ पे लिख देता हूँ इंट ए, अ, कौन कौन सी मेमोरीज, मुझे मेमोरीज पहले नहीं बनानी, पहले प्रोग्राम लिखना है। Print F enter two numbers, ये मैसेज पढ़ के यूजर दो नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, पहला नंबर जो एंटर करेगा स्कैनएफ की मदद से स्कैन करवा लो, दो बार परसेंट डी लिखता हूँ ताकि पहला नंबर एक्स में रखो, ए में रखवा दूं, दूसरा नंबर बी में। तो ए और बी नाम की मेमोरी पहले बनाओ, इंट ए बनाया, बी बनाया, उसके बाद मैं लिखता हूँ यहाँ पे इफ यदि एक्स बड़ा है किस, नहीं ए, ए बड़ा है बी से, तो बोल दिया जाए प्रिंटफ, क्या बोल दिया जाए, percent D,
A A.
percent D is greater. अब ये इसके आगे लिख देता हूँ कॉमा, क्या ए, एल्स, और यहाँ एल्स के बाद कंडीशन नहीं लिखते, और यहाँ लिख देता हूँ प्रिंटफ। हाँ लेकिन इक्वल वाला भी कोड बचा है ना अभी, तो मैं लिखता हूँ एल्स इफ, या फिर यदि ए छोटा है बी से, मतलब बी बड़ा है, तो बोल दो क्या, percent D is greater comma B, और एल्स इसके अलावा कुछ भी है, एल्स या फिर यदि ए बराबर है बी के, बोथ आर इक्वल बोल दो, टेंशन ही नहीं आपको ना, इफ नहीं भी लिखते तो भी चलता, इक्वल ही बचता। देखा जाए तो if else के प्रोग्राम से आप ये प्रोग्राम ट्राई कर सकते थे, थोड़ा अगर दिमाग लगाते तो बन जाता ये वाला प्रोग्राम भी, कोई बड़ा प्रोग्राम और टफ प्रोग्राम थोड़ी है ये। ये पूरा प्रोग्राम आपके सामने, इसको पहले रन करा के दिखाता हूँ। दोनों नंबर 44 44 एंटर करता हूँ, बोथ आर इक्वल आ चुका है। अभी एक नंबर एंटर करता हूँ 81, दूसरा नंबर 981, हाँ 981 इज ग्रेटर, लो हो गया। बताओ क्या इसमें टफ है? है ना आसान? समझा है? कुछ पूछना है तो पूछ लो, आज इतना ही पढ़ाने वाला हूँ, बाकी कल सुबह साढ़े आठ बजे मंडे ट्यूसडे वेनसडे को साढ़े आठ बजे क्लास होगा। जिसका नहीं हुआ एडमिशन वो लोग ऑनलाइन कर लेना, हाँ कल से फिर मत आओ, ऑनलाइन कर सकते हो। और, अ, बाकी कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो, और किसी का कोई सवाल है तो। चलो फिर बाय सबको।